नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है positional stock analysis video series में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं POSITIONAL STOCK के बारे में जो कल के लिए होगा, यानी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर, राइट। और देखेंगे कहां पे हमें एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट रखना चाहिए। सो दोस्तों जो स्टॉक्स आपको प्रोवाइड किए गए थे जिसमें इंडिया ग्लाइको और, um, रेन एंड फिनोलेक्स, राइट, अप्रॉक्स सभी के सभी टारगेट डन हो चुके हैं। सो सेशन को स्टार्ट करने से पहले जो लोग भी इस चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे कि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। सो आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को। दोस्तों स्क्रीन पे सबसे पहला स्टॉक आपको दिख रहा है यहाँ पे इंडिया ग्लाइको। ये स्टॉक लेना नहीं है, ये स्टॉक में हमारे टारगेट डन हो चुके हैं। आपको पता है होगा कि यहाँ पे हमने 770 के भाव पे इसका दिया हुआ था, राइट, 870 हमारा टारगेट था। और आप देख सकते हैं आज की जो ओपनिंग हुई थी 870 के ऊपर हुआ था और 1000 रुपीज का लेवल तक गया था। और मैं Telegram पे बार बार स्टॉप लॉस ट्रेल करने की बात कह रहा था, वाई? बिकॉज अब 1000 रुपीज का लेवल एक साइकोलॉजिकल लेवल था वहां पे। ओके, सो यहाँ पे हमारा पोजीशन कट हो गया है, राइट, एंड, uh, प्राइस जो है अभी भी यहाँ से ऊपर जाने की क्षमता रखता है, लेकिन 30% on capital within a 3 days, right, ये एक बहुत बड़ा यू नो, uh, uh, टारगेट है जो कि हमने बुक किया हुआ है। सेकंड जो हमने दिया हुआ था फ्रेंड्स वो था हमारे पास रेन, राइट, रेन को दिया हुआ था फ्रेंड्स, रेन भी टारगेट डन हो चुका है 255, पहला टारगेट डन हो चुका है। ओके, और मेरा भरोसा है दोस्तों कि रेन जो है आपको आने वाले समय में जो है 280 के समथिंग भी दिखेगा। एक और स्टॉक था फ्रेंड्स हमारे पास, वो था फिनोलेक्स, अ, इंडस्ट्रीज, राइट, वो भी फ्रेंड्स हमारा टारगेट डन हो चुका है। ओके, 225 का टारगेट था, सेकंड टारगेट हमारा 245 का था, Telegram पे ऑलरेडी अपडेट किया गया था, राइट। पहला टारगेट फ्रेंड्स यहाँ पे भी डन हो चुका है। सेफ ट्रेडर बहुत सारे लोगों ने एग्जिट कर दिया, बहुत सारे लोग अभी भी बने हुए हैं, राइट। तो स्टॉप लॉस आप अपने अकॉर्डिंग जो है उसको ट्रेल करते रहिए, जो मुनाफा मिले वसूलते चलिए। अब बात करते हैं दोस्तों कल के लिए कौन सा स्टॉक है जिसमें हम और ट्रेड कर सकते हैं, राइट। कुछ स्टॉक को फ्रेंड्स हमने ऑलरेडी Telegram पे शेयर कर दिया था, लेवल्स भी बता दिया था कहाँ पे बाई करना है। अभी हम देखेंगे फ्रेंड्स कि कहाँ पे जो बाई किया है उसका स्टॉप लॉस कहाँ आएगा और टारगेट क्या होना चाहिए, राइट। सो चलिए देखते हैं यहाँ पे। सो दोस्तों पहला स्टॉक आपके स्क्रीन पे है बलरामपुर चीनी, राइट। बहुत शानदार एक स्टॉक यहाँ पे, अ, मिला है। देखिएगा इसमें बाइंग लेवल्स की बात की जाए फ्रेंड्स, तो बाइंग लेवल जो आएगा वो आएगा आपका 395। ध्यान रखिएगा बाइंग लेवल जो यहाँ पे जो निकल के आ रहा है, जो हमें एंट्री लेनी है वो आ रहा है 395 के ऊपर। ओके, इससे पहले कोई भी एंट्री यहाँ पे नहीं है। स्टॉप लॉस की बात की जाए फ्रेंड्स, तो स्टॉप लॉस जो यहाँ पे निकल के आएगा वो आएगा समन अराउंड राइट, अ, 385 के, अ, लेवल के पास में। सो ये आपका हो जाएगा स्टॉप लॉस पॉइंट, राइट।
एंड टारगेट की बात की जाए दोस्तों, सो टारगेट यहाँ पे दो टारगेट निकल के आ रहा है। पहला जो आ रहा है फ्रेंड्स वो आ रहा है 425 का, राइट, ये आपका पहला टारगेट होगा टी वन। एंड uh, जो टी टू होगा फ्रेंड्स वो होगा 450 के लेवल पे, 450, राइट, ये हमारा हो जाएगा टी टू फोर फिफ्टी का लेवल। ओके, स्टॉक का नाम फ्रेंड्स है बलरामपुर चीनी मिल्स, राइट। सो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ B L R A M, Balram चीनी लिखेंगे तो आ जाएगा, ठीक है ना, बलराम चीनी मिल्स लिखेंगे तो आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। सो कहाँ पे बाई करना है, 395 के एवं बाई करना है, 385 का स्टॉप लॉस होगा, 425 और 450 फर्स्ट एंड सेकंड टारगेट होगा। देखिएगा प्रॉपर लेवल्स को आपको फ्रेंड्स ध्यान रखना है, एंट्री क्लोजिंग के साथ लेना है, कोई जल्दीबाजी नहीं करना है। Market will give you opportunity for the entry, right, so don't hurry, right. और ये ध्यान रहे आपको कि जल्दीबाजी करेंगे तो नुकसान आपका खुद हो जाएगा, ठीक है। हाँ, कुछ एसएल जरूर होते हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि एसएल नहीं होते फ्रेंड्स, लेकिन अभी फिलहाल में मैंने आपको जितने भी इंडिया ग्लाइको, रेन और आपका फिनोलेक्स, राइट, ये सारे में हमारी क्या हुआ है, आ, हमारा टारगेट डन हो चुका है पहला। और इंडिया ग्लाइको में तो 30% जो टारगेट था उससे भी ज़्यादा मिला। ओके, सो आपको बलरामपुर चीनी मिल्स का लेवल कुछ इस प्रकार से है। देखते हैं दोस्तों हमारा जो दूसरा स्टॉक है फ्रेंड्स वो है GNFC. फ्रेंड्स GNFC में आपका जो बाइंग लेवल फ्रेंड्स निकल के आ रहा है वो आ रहा है 456 का। सो एंट्री लेवल कहाँ पे होगा, 456 के ऊपर, 456 के ऊपर, क्लियर है, राइट। स्टॉप लॉस की बात की जाए दोस्तों, सो स्टॉप लॉस आपका निकल के आ रहा है वेयर 430 के पास में, 430 का लेवल आपका आएगा यहाँ पे। सो एकदम सटीक स्टॉप लॉस, राइट। टारगेट की बात की जाए दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए टारगेट आपका जो निकल के आ रहा है वो 485 टू 90 का आ रहा है। सो 485 हमारे लिए हो जाएगा इंपॉर्टेंट, राइट। सो आपको जो टारगेट फ्रेंड्स यहाँ पे निकल के आ रहा है वो आ रहा है 485 एंड जो सेकंड टारगेट निकल के आ रहा है फ्रेंड्स वो आ रहा है आपका 530 का। दो टारगेट हमारा यहाँ पे है। स्टॉक का नाम है फ्रेंड्स GNFC, बहुत अच्छा स्टॉक है, प्रॉपर लेवल्स के पास में है, आप इसको जो है ध्यान में रख सकते हैं। ध्यान रखिएगा यहाँ पे मैं केवल और केवल अपनी एनालिसिस को शो कर रहा हूँ। कोई भी ट्रेड करने से पहले, कोई भी निवेश करने से पहले आप अपने financial advisor से सलाह जरूर ले लीजिए, राइट, जिससे कि आप अपनी एनालिसिस को ध्यान से देख सक देख सके, राइट। यहाँ पे मैं केवल और केवल जिस प्राइस के ऊपर मेरी सोच है लेने की वो प्राइस मैं यहाँ पे शो कर रहा हूँ, जिस स्टॉपलॉस है वो स्टॉपलॉस को शो कर रहा हूँ, right, and target that set same to same. Okay, सो GNFC को 456 के ऊपर लेना है, 430 के एसएल के साथ 485 530 पहला और दूसरा टारगेट होगा GNFC में। दोस्तों आज का हमारा लास्ट स्टॉक जो कि ऑलरेडी आपको जो है और Telegram पे शेयर किया गया था टाइम पे ही, राइट। देखिएगा आपको Telegram पे शेयर किया गया था और Chemplast को, और Chemplast को बोला गया था कि 650 का 650 का जो लेवल है फ्रेंड्स आपको इसके ऊपर बाई करना है। सो एंट्री प्राइस अभी भी हमारा क्या है 650 का, 650 का बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है दोस्तों। और आप देख सकते हैं कि जब भी जैसे ही ब्रेक किया 680 का हाई लगा दिया। ओके, स्टॉप लॉस के रूप में फ्रेंड्स जो यहाँ पे निकल के आ रहा है वो है हमारा 605 का लेवल, कुछ राउंड फिगर 605 का लेवल, ये हमारा एसएल के रूप में है। टारगेट जो दोस्तों पहला ही टारगेट जो हमें निकल के आ रहा है यहाँ पे वो आ रहा है 750 का लेवल, 750, ये हमारा पहला टारगेट होगा। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूं, ठीक है, 750 पहला टारगेट होगा और 810 हमारा दोस्तों यहाँ पे सेकंड टारगेट होगा। किसमें? Chemplast, C H E M P L A S T, right. मैं यहाँ पे बराबर स्पेलिंग भी लिख देता हूँ, होप सो आपको समझ में आ रहा होगा। Chemplast बहुत ज्यादा स्ट्रांग लेवल है दोस्तों, भरोसा है कि प्राइस यहाँ से ज्यादा से ज्यादा हो और बाउंस करके ये चीजें टच कर जाए, ऐसा मेरा मानना है। डायरेक्टली भी जा सकता है बट अभी भी 650 का लेवल ही यहाँ पे होगा। जिन लोगों ने एंट्री कर लिया है वो आराम से इसमें बैठे रहें, जिन लोगों ने एंट्री नहीं करा है लेवल्स के पास जो आने का इंतजार करें। अगर मिलता है और आपको दिख रहा है कि सपोर्ट बिल्डअप हो रहा है तो डेफिनेटली इसमें बाई कर सकते हैं एंड 750 की टारगेट के लिए आप वेट कर सकते हैं। सेकंड टारगेट 810 का लेवल है। सो होप सो फ्रेंड्स कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। स्टॉक की लिस्ट तो बहुत ज़्यादा है दोस्तों, लेकिन अभी सारे स्टॉक को मैं दूंगा, इतना बड़ा वीडियो बनता है कोई देखता होता है नहीं, राइट। और सारे स्टॉक में आप एंट्री भी नहीं कर सकते। ओके, सो Telegram से जुड़े नहीं है, Telegram से जुड़ जाइए, राइट। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, राइट। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे फ्रेंड्स तो हमारा भी मनोबल बढ़ेगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे अच्छे स्टॉक में फाइंड करके आपके लिए पेश करता रहूँगा। सो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।